जय हिंद दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD के ऊपर, ठीक है। SSC GD के ऊपर दोस्तों यहाँ पे आज हम लोग बात करेंगे इसके कटअप के ऊपर, ठीक है। और बहुत सारी एनालाइज करने के बाद दोस्तों ये कटअप मैंने बनाया है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा वीडियो को ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आए, ठीक है। देखिए कोई भी कैंडिडेट जो है, आपको बता दूं कि कोई भी यूट्यूबर आपको सटीक कटअप यहाँ पे नहीं बता सकता है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें एनालाइज किया हूँ और इसके बाद आपका कटअप बताने वाला हूँ। तो देखिए ज़्यादा नहीं, लेकिन दो से चार नंबर दोस्तों इधर उधर हो सकता है आपके कटअप में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जितने भी कटअप मैं बताऊँगा दोस्तों, ये मान के चलिए कि इसके आसपास ही आपका कटअप जाने वाला है, ठीक है। तो, तो वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक देखने का कोशिश करिएगा ताकि आपको जो हर एक चीज़ें समझ में आए, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते सीधे हम लोग पॉइंट पे आते हैं, ठीक है। देखिए अगर हम लोग यहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात करें, थोड़ा सा हम लोग पीछे से लेते हैं, बात करते हैं दो हज़ार अट्ठारह से। दो हज़ार अट्ठारह में आप लोग देखिए यहाँ पे कि आप लोग के पास दोस्तों वैकेंसी कितनी थी, तो अंठावन हज़ार की वैकेंसी थी। और कुल दोस्तों कितने कैंडिडेट ने इस वैकेंसी को भरा था, तो पंचानवे लाख, ठीक है। कितने दोस्तों, पंचानवे लाख, ठीक है। और यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस की अगर हम लोग बात करें तो पच्चीस हज़ार दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी थी और कितने कैंडिडेट ने भरा था, तो इकहत्तर लाख कैंडिडेट ने इस वैकेंसी को भरा था, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों आते हैं हम लोग दो हज़ार बाईस में, ठीक है। दो हज़ार बाईस में जब ये वैकेंसी निकली तो कितनी थी दोस्तों, दो हज़ार बाईस में ये वैकेंसी थी छियालीस हज़ार चार सौ पैंतीस यहाँ पे वैकेंसी हो गई है। और दोस्तों कुल कैंडिडेट कितने हैं दोस्तों, चौवन लाख। तो दोस्तों पिछले कई सालों की तुलना करें हम लोग तो इस साल दोस्तों वैकेंसी भी अच्छी है और यहाँ पे जो अप्लाइड कैंडिडेट है वो भी दोस्तों कम है। तो मान के चल सकते हैं दोस्तों कि इस बार हम लोग के पास एक अच्छा तगड़ा मौका है दोस्तों नौकरी लेने के लिए SSC GD में, ठीक है। चलिए चलिए आगे और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग क्या निकालने वाले हैं आप लोग का, तो यहाँ पे हम लोग दोस्तों कट ऑफ को दिखाने से पहले आपका कंपटीशन लेवल यहाँ पे निकालने वाले हैं। यानी कि दोस्तों कंपटीशन लेवल वो चीज़ होता है दोस्तों कि यानी कि एक सीट के ऊपर कितने कैंडिडेट है वो यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग दोस्तों दो हज़ार अठारह से दोस्तों शुरू करते हैं इस चीज़ को। देखिए दो हज़ार अट्ठारह की अगर हम लोग बात करें तो दो हज़ार अट्ठारह में जैसे कि मैंने बताया कि कुल दोस्तों अप्लाइड कितने थे दोस्तों, तो पंचानवे लाख दोस्तों कुल अप्लाई किया गया था यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा वैकेंसी को, ठीक है। और वैकेंसी कितनी थी, तो अंठावन हज़ार की थी। तो यहाँ पे अगर आप लोग इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है, अंठावन हज़ार से पंचानवे लाख को, तो यहाँ पे आपका कितना निकल के आएगा, one sixty three point six seven, ठीक है। तो one sixty three point six seven जो है दोस्तों ये क्या है दोस्तों, ये है दोस्तों एक सीट पर कितने कैंडिडेट है, एक सौ तिरसठ कैंडिडेट ने दोस्तों यहाँ पे अप्लाई किया है। तो आप लोग सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पे कंपटीशन लेवल था, ठीक है, दो हज़ार अट्ठारह में। इसके बाद दोस्तों सेम चीज़ आप लोग देखिए दो हज़ार इक्कीस की अगर हम लोग बात करें तो दो हज़ार इक्कीस में पच्चीस हज़ार वैकेंसी थी और कैंडिडेट कितने दोस्तों, इकहत्तर लाख कैंडिडेट ने इस वैकेंसी को अप्लाई किया था। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में यहाँ पे कंपटीशन लेवल था आप लोग का दो सौ चौरासी, मान के चलिए एक सीट पे दो सौ चौरासी का दोस्तों यहाँ पे कंपटीशन लेवल था। तो काफ़ी ज़्यादा हाई कंपटीशन अगले साल हुआ था दो हज़ार बाईस इक्कीस में, ठीक है। और इस बार की अगर दोस्तों हम लोग बात करें तो आप लोग खुद से देख सकते हैं कि इस बार दोस्तों छियालीस हज़ार दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी है और चौवन लाख दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी डाला गया है। तो चौवन लाख में दोस्तों आप लोग दो चार लाख माइनस भी कर दीजिए, क्योंकि दो चार लाख दोस्तों यहाँ पे एग्जाम भी नहीं देने आते हैं। तो ऐसे में दोस्तों पचास लाख मान के चलिए, तो भी दोस्तों अगर हम लोग पचास लाख नहीं भी लेते हैं तो चौवन लाख डायरेक्ट लेके चलते हैं, तो भी दोस्तों आप लोग का कंपटीशन लेवल देखिए एक सौ सोलह है दोस्तों, यानी कि एक सीट पर दोस्तों एक सौ सोलह कैंडिडेट यहाँ पे हैं। तो यहाँ पे आप लोग मान सकते हैं कि पिछले दो सालों की तुलना में दोस्तों इस साल जो है कंपटीशन लेवल, कंपटीशन का जो लेवल है वो काफ़ी कम है। तो यहाँ पे तगड़ा मौका आप लोग के पास यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पे दोस्तों चलिए कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर बात करते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात करते हैं फिजिकल की। अभी आप लोगों ने रिटर्न एग्जाम दिया है, इसके बाद दोस्तों आपका आंसर की निकला और आप आपका रिजल्ट आने वाला है। तो रिजल्ट में दोस्तों कितने कैंडिडेट पास करने वाले हैं, तो यहाँ पे दोस्तों मैं साफ बता दूँ, देखिए यहाँ पे एसएससी जो है आठ गुना कैंडिडेट को पास कराने वाली है। जितनी भी वैकेंसी रहती है उसका आठ गुना कैंडिडेट यहाँ पे एसएससी जो है वो लेती है, ठीक है। तो आठ गुना अगर हम लोग कुल वैकेंसी की बात करें तो छियालीस हज़ार चार सौ पैंतीस कुल वैकेंसी का आठ गुना अगर करें तो यहाँ पे दोस्तों जो निकल के आता है वो निकल के आता है तीन लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ अस्सी। यानी कि दोस्तों अभी आप लोग मान के चलिए कि पचास लाख लोगों ने अगर एग्जाम दिया है तो यहाँ पे दोस्तों कितने यहाँ पे क्वालिफाई करेंगे तो तीन लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ अस्सी कैंडिडेट यहाँ पे पास करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे दोस्तों आपका जब मेडिकल होगा तो यहाँ पे दोस्तों जितनी भी दोस्तों वैकेंसी रहती है उसका दुगना कैंडिडेट यहाँ पे एसएससी बुलाती है, ठीक है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो हम लोग का चार लाख के आसपास जो यहाँ पे कैंडिडेट चुना गया था वो घट कर दोस्तों कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ तक मेडिकल तक आते आते, यानी कि रनिंग में बहुत ज़्यादा कैंडिडेट यहाँ पे छटने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों लगभग एक लाख के आसपास कैंडिडेट बचेंगे, यानी कि बिरानवे हज़ार आठ सौ सत्तर कैंडिडेट दोस्तों यहाँ पे बचने वाले हैं आप लोग का। तो आप लोग खुद से देखिए कि रनिंग कितने टफ होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आपके मान के चलिए कि दोस्तों कि कितना दोस्तों लगभग मान के चलिए कि तीन लाख दोस्तों तीन लाख के आसपास, ठीक है, यानी कि दो लाख अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार के आसपास दोस्तों कैंडिडेट बाहर निकलने वाले हैं साफ तौर पे यहाँ पे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपके बिरानवे हज़ार आठ सौ सत्तर कैंडिडेट मेडिकल के लिए जाएंगे, ठीक है। चलिए इतना कुछ हो गया दोस्तों। अब हम लोग सीधे बात करते हैं दोस्तों आपका जो यहाँ पे जो एसएससी ने यहाँ पे जो मिनिमम कट ऑफ रखा है, ठीक है, तो मिनिमम कट ऑफ कितना रखा है जनरल के लिए यहाँ पे अड़तालीस मार्क रखा है, यानी कि मिनिमम कट ऑफ वो दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ होता है जिसको अगर आप लोग मान के चलिए आपका कॉपी जब चेक होता है और इतना भी नंबर आपका नहीं आता है तो दोस्तों आपका कॉपी को ऐसे ही दोस्तों फेंक दिया जाता है, ठीक है। ये मिनिमम कट ऑफ है, इतना दोस्तों आपका कोई भी कॉपी में आना चाहिए तभी दोस्तों उसे मेरिट में दोस्तों यहाँ पे शामिल करता है एसएससी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये मिनिमम कट ऑफ है, ये ओरिजिनल कट ऑफ नहीं रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे जनरल के लिए उन्होंने थर्टी परसेंट रखा था, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस परसेंट रखा था और एससी एसटी के लिए बीस परसेंट रखा था, ठीक है। इतना मिनिमम तो आना ही चाहिए तभी जो आपका कॉपी है वो मेरिट लिस्ट में एसएससी शामिल करता है। इसके बाद दोस्तों हम लोग सीधे दोस्तों आते हैं, अब दोस्तों आते हैं कट ऑफ के ऊपर। दोस्तों इससे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा और एक चीज़ बता दूँ कि इस बार देखिए कितने कैंडिडेट, किस कैटेगरी में कितने कैंडिडेट ने इस फॉर्म को अप्लाई किया। तो सबसे पहले दोस्तों जनरल की बात करूँ तो यहाँ पे 8.5 लाख यहाँ पे आपका एप्लीकेशन पड़ा है, ठीक है। ओबीसी की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा ओबीसी का कंपटीशन रहने वाला है, क्योंकि इसका जो फॉर्म अप्लाइड है सबसे ज़्यादा है 23.5 लाख यहाँ पे एप्लीकेशन डाला गया है SSC gd के ऊपर सबसे ज़्यादा दोस्तों। ओबीसी का यहाँ पे जो कट ऑफ रहने वाला है वो टफ रहने वाला है, ठीक है। इसके बाद एसटी की बात करें तो 7.5 लाख, एससी की बात करें दोस्तों अगर हम लोग तो एससी के यहाँ पे देखिए 11.7 लाख और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 3.2 लाख और अदर की बात करें तो 1.2 लाख, यानी कि ओबीसी का सबसे ज़्यादा, उसके बाद जनरल का, उसके बाद यहाँ पे देखिए एससी का रहने वाला है कंपटीशन लेवल, ठीक है। चलिए आगे दोस्तों सीधे अब हम लोग बात करें दोस्तों आपके कटअप के ऊपर, ठीक है। तो कटअप का जो दोस्तों यहाँ पे मैं कटअप आपका बताने वाला हूँ, तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज बताने वाला हूँ और अदर अदर स्टेट का बताने वाला हूँ, ठीक है, अलग अलग स्टेट का बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जब भी मैं कटअप बताऊँ आप मान के चलिए कि दो चार नंबर दोस्तों इधर उधर हो सकते हैं जब आपका cut off original cut off दोस्तों जारी करेगा एसएससी, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों मैं बता दूं आपको यहाँ पे देखिए दो तीन तरह का कटअप यहाँ पे दोस्तों आपको फेस करना पड़ेगा। एसएससी में क्या होता है दोस्तों कि जब आपका पहला कटअप निकलता है दोस्तों, ये कटअप आपका रनिंग के लिए होता है। उसके बाद दोस्तों रनिंग के बाद दोस्तों मेडिकल के लिए भी कभी-कभी कटअप जारी करता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही आप लोग रनिंग पास करेंगे तो लगभग दोस्तों मैंने अभी बताया कि 3,71,000 होते हैं। अगर रनिंग में दोस्तों ज़्यादा कैंडिडेट, ठीक है, मान के चलिए कि रनिंग में ज़्यादा कैंडिडेट अगर पास कर जाते हैं तो ऐसे में यहाँ पे भी आपकी एक कटअप लगती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी जब आपकी कटअप लगेगी तो दो दूसरा कटअप यहाँ पे हो गया मेडिकल के लिए जो कटअप लगेगी, ठीक है। और इसके बाद जो तीसरा कटअप लगता है वो दोस्तों फाइनल कटअप रहता है, जिसके बाद दोस्तों आपका नौकरी पक्की हो जाती है। तो पहला कटअप के बाद दोस्तों आप लोग मत मानिए कि आपकी नौकरी पक्की हो गई, ठीक है, यहाँ पे भी नहीं हुई। तीसरा कटअप जब आपकी जारी हो जाएगी तो फाइनल कटअप वही होती है और वहीं पे दोस्तों आपकी नौकरी पक्की हो जाती है। तो चलिए दोस्तों आज हम लोग जानते हैं यहाँ पे कि हम लोग की जो कट ऑफ है वो किस प्रकार से रहने वाली है, ठीक है। इससे दोस्तों आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि आपकी अगर इतना दोस्तों नंबर आ रहा है तो आप दोस्तों इसके आसपास भी अगर आपका नंबर दोस्तों है तो आप लोग अपना रनिंग को पूरी तरीके से दोस्तों चालू रखिएगा, ठीक है। एकदम कंफर्म मान के चलिए कि इसके आसपास भी कट ऑफ जाने वाली है, ठीक है। चलिए सबसे पहले अगर हम लोग बात करें दोस्तों यहाँ पे देखिएगा मैंने कैटेगरी वाइज यहाँ पे बांट दिया है और इसके बाद दोस्तों स्टेट यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग आंध्र प्रदेश की बात करें तो ई डब्ल्यू एस की देखिए चालीस से अड़तालीस जाने वाली है, एस सी की कितनी जाने वाली है अड़तालीस से छप्पन, एस टी की अड़तालीस से छप्पन, ओ बी सी की अगर बात करें तो छप्पन से चौंसठ और जनरल की बात करें तो छप्पन से चौंसठ, क्योंकि दोस्तों आंध्र प्रदेश में ज़्यादा यहाँ पे कंपटीशन है नहीं, यहाँ पे नॉर्मली कटअप आपकी जाने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि कुल दोस्तों कितना का एग्जाम हुआ था, 160 नंबर का दोस्तों एग्जाम हुआ था, ठीक है। और ये परसेंटेज नहीं, ये नंबर मैंने दिया है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि इतने नंबर वहाँ पे आपको चाहिए होंगे, ठीक है। इसके बाद आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आंध्र प्रदेश का मैंने कैटेगरी वाइज बांट दिया है हर एक चीज़ को। इसके बाद असम की बात करें तो असम का भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। बिहार की बात करें तो देखिए बिहार में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन रहता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर डिफेंस में कोई भी स्टेट से जाता है तो वो दोस्तों बिहार और यूपी और हरियाणा, ठीक है। ये तीन चार स्टेट ऐसे हैं जहाँ पे दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे तैयारी करते हैं, खास करके दोस्तों डिफेंस लाइन में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बिहार का अगर कटअप जाएगा दोस्तों तो ई डब्ल्यू एस का ही देखिए एटी एट से एट्टी नाइन चला जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से देखिए एस सी का अगर हम लोग बिहार में कैंडिडेट की बात करें तो सेवेंटी थ्री से एट्टी वन, ठीक है। एस टी की बात करें तो देखिए एस टी का बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंपटीशन तगड़ा रहता है बिहार में, नाइन्टी सिक्स से एक सौ चार के आसपास दोस्तों यहाँ पे रहता है। और यहीं ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का अच्छी खासी दोस्तों यहाँ पे जाता है cut off 93 से 102 के आसपास जा सकती है। और जनरल का तो दोस्तों बात ही अलग है, यहाँ पे 94 से 102 के आसपास आपकी कटअप जा सकती है, ठीक है। चलिए ज़्यादा दोस्तों नहीं बात करेंगे, आप लोग यहाँ से दोस्तों सीधे अपना जो वीडियो को पॉज करके अपना स्टेट का देख लीजिए। यहाँ पे मैं थोड़ा सा झारखंड का बता देता हूँ। देखिए झारखंड का यहाँ पे जो कटअप जाने वाला है ई डब्ल्यू एस का 48 से 56 के आसपास जा सकता है। और इसके बाद अगर हम लोग बात करें यहाँ पे एस सी की तो 60 से अड़सठ जा सकती है। एस टी की बात करें तो यहाँ पे भी एस टी क्योंकि कैंडिडेट यहाँ पे एस टी की ज़्यादा है, जनसंख्या यहाँ पे ज़्यादा है एस टी का, तो यहाँ पे कटअप भी ज़्यादा जाता है SSC gd में, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ का जो cut off है ये चौंसठ से बहत्तर के बीच में जा सकता है। अगर बात करूँ ओबीसी का तो ओबीसी का काफ़ी अच्छा यहाँ पे तगड़ा कंपटीशन देखने को मिल सकता है, अट्ठासी से छियानवे तक दोस्तों आपकी कटअप जा सकती है, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें यहाँ पे जनरल कैंडिडेट की तो 83 से 90 के बीच आपकी कटअप जा सकती है, ठीक है। दो चार नंबर दोस्तों इधर उधर होगी, लेकिन इसी के आसपास आपको जो है कटअप देखने को मिलेगी, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो इससे दोस्तों बहुत ही ज़्यादा दुख पहुँचता है, तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो, ठीक है। देखिए यहाँ पे अलग अलग स्टेट का मैंने और भी बनाया है, तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों लास्ट बंगाल तक मैंने बनाया है, और जिस आ, किसी भी स्टेट का अगर छूट गया है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइएगा, आपका भी दोस्तों यहाँ पे मैं कटअप ज़रूर बना दूंगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों आज जो भी मैंने चीज़ें आपको बताई है, अगर आपके लिए फ़ायदेमंद दोस्तों यहाँ पे साबित होती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।